पिछले लेक्चर में हमने फर्टिलाइजेशन किसे कहते हैं, क्या उसकी परिभाषा है, उसके अंतर्गत टाइप्स ऑफ फर्टिलाइजेशन, कितने प्रकार का फर्टिलाइजेशन होता है और उसमें कैरियोगैमी, साइटोगैमी, आइसोगैमी, एनिसोगैमी ये किसे कहते हैं, एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन और इंटरनल फर्टिलाइजेशन क्या होता है, साइट ऑफ एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट के अंतर्गत हम किन चीज़ों का अध्ययन करते हैं, ये सब कुछ पढ़ा था। अब इससे आगे बढ़ते हैं, आते हैं मैकेनिज्म ऑफ फर्टिलाइजेशन के ऊपर, यानी निषेचन की क्रियाविधि। निषेचन की जो क्रियाविधि है, निषेचन की जो एक प्रक्रिया है, वो एक जटिल प्रक्रिया है और इसे अध्ययन की सुविधा के लिए हम पांच स्टेजेस में, पांच प्रावस्थाओं में बांट सकते हैं। नंबर एक, approximation of gametes. Approximation of gametes का मतलब है युग्मकों का निकट आना, उनका समागम होना, अप्रोक्सीमेशन ऑफ गैमीट्स। दूसरा है कैपेसिटेशन ऑफ स्पर्म्स, यानी शुक्राणुओं का योग्यतार्जन, यानी शुक्राणु योग्यता अर्जित करते हैं निषेचन के लिए, तो वो जो प्रक्रिया है वो कैपेसिटेशन कहलाती है। तीसरा है acrosome reaction and penetration. Acrosome अभिक्रिया क्या होती है और इसके साथ ही भेदन, पेनिट्रेशन किस प्रकार से होता है, ये हम पढ़ते हैं एक्रोसोम रिएक्शन एंड पेनिट्रेशन के अंतर्गत। Then after activation of ovum, अंडाणु का सक्रिय होना, अंडाणु का सक्रियण, यानी निषेचन से पूर्व अंडाणु का भी उसके लिए तैयार होना आवश्यक होता है। तो ये हम इसके अंतर्गत एक्टिवेशन ऑफ ओवम के अंतर्गत पढ़ सकते हैं। और पांचवा जो इसका स्टेप है वो है फ्यूज़न ऑफ गैमेटिक प्रोन्यूक्लियाई, इसको एम्फीमिक्सिस भी कहा जाता है। यानी जो गैमीट्स के प्रोन्यूक्लियाई हैं, प्राक केंद्रक हैं, उनका आपस में जो संगलन हो जाता है, फ्यूजन हो जाता है, वो किस प्रकार से होता है और ये क्रिया क्यों आवश्यक है, किस तरह से होती है, ये इसके अंतर्गत पढ़ते हैं। इसको हम एम्फीमिक्सिस यानी उभय मिश्रण भी कहते हैं। और इसके बाद मोनोस्पर्मी और पॉलीस्पर्मी किसे कहा जाता है, ये भी पढ़ेंगे। तो एक एक करके ये टॉपिक जो हैं इनको लेते हैं। सबसे पहले लेते हैं अप्रोक्सीमेशन ऑफ गैमीट्स, यानी जो युग्मक हैं उनका समागम ये किस प्रकार से होता है। तो जो निषेचन की क्रिया है, फर्टिलाइजेशन की क्रिया है, उसमें नर और मादा युग्मकों का जो समागम होता है ये ही सबसे बड़ी, सबसे महत्वपूर्ण, सबसे पहला स्टेप है, क्योंकि इसी में यदि किसी प्रकार की रुकावट हुई तो आगे फर्टिलाइजेशन की क्रिया संभव नहीं होगी। जैसा आपको पहले भी पढ़ा चुका हूँ, आप जानते भी हैं कि नर और मादा युग्मक इन दोनों की प्रकृति जो होती है भिन्न होती है। जहाँ एक और जो ओवम होता है वो तो गतिहीन होता है, वहीं जो शुक्राणु होता है, स्पर्म जो होता है वो गतिशील होता है। शुक्राणु को गति करके अंडाणु तक पहुंचना होता है और शुक्राणुओं को जो ये गतिशील बनाए रखने हेतु जो आवश्यक पोषक पदार्थ जो होते हैं वो बहुत अधिक नहीं होते, कम मात्रा में होते हैं और इसलिए बहुत अधिक देर तक, बहुत अधिक समय तक उनकी गतिशीलता बनी रहे ये आवश्यक नहीं है। इसके, इसका क्या कह सकते हैं इसके आधार पर कि जो युग्मक होते हैं उनका जीवन काल कम होता है, ठीक है। तो ऐसे में बहुत कम समय में ही युग्मकों को आपस में मिलना होता है, तो उसके लिए जो आवश्यक परिस्थितियां हैं वो अनुकूल होना आवश्यक है। तो समागम की जो संभावनाएं अधिक हो सकें इसलिए प्राकृतिक रूप से ही, प्राकृतिक रूप से ही शुक्राणु की संख्या बहुत अधिक होती है। और वहीं दूसरी ओर चूँकि बहुत कम समय में सक्रिय की अवस्था बनती है तो अंडाणु भी जो है उसी प्रकार से प्राकृतिक रूप से निर्मित होता है, उसका आकार बड़ा होता है क्योंकि उसकी संख्या कम होती है। इसलिए ये सारी आवश्यक परिस्थितियां हैं जो प्राकृतिक रूप से भी बनाई हैं, प्रकृति प्रदत्त हैं, और इसके अलावा उसके अनुकूल वातावरण भी तैयार किया जाता है। कुछ निम्न श्रेणी के प्राणी अवश्य होते हैं जिनमें ये अध्ययनों के पश्चात जानकारी मिली कि उनमें अंडाणु द्वारा कुछ केमिकल्स जो है वो सीक्रेट किए जाते हैं और इस टाइप के केमिकल होते हैं जो कि शुक्राणु को अपनी ओर आकर्षित करते हैं। तो इस क्रिया को कहते हैं कीमोटैक्सिस, रसायन अनुचलन। उच्च श्रेणी के जो प्राणी होते हैं उसमें इस प्रकार का कीमोटैक्सिस नहीं मिलता, इस प्रकार का प्रभाव देखने को नहीं मिलता। कुछ सरल और वैसे प्राणी होते हैं निम्न कैटेगरी के, निम्न श्रेणी के, सरल संरचना वाले, उनमें ये चीज़ देखने को मिलती है। अब चूँकि शुक्राणु जो होते हैं उनकी जो गति होती है वो रैंडम होती है, मतलब उसमें कोई एक एक पैटर्न नहीं होता, निर्धारित पैटर्न, निश्चित पैटर्न नहीं होता। रैंडम गति होने के कारण से तो ये जो समागम की क्रिया है, फ्यूजन की जो क्रिया अंडाणु और शुक्राणु की, ये एक आकस्मिक रूप से होने वाली घटना माना गया है, इसको संयोगवश होने वाली घटना माना गया है। तो आ, कुल मिला के जो पहला स्टेप है उसमें अप्रोक्सीमेशन ऑफ गैमेट्स के अंतर्गत आ, सब प्रकार की अनुकूलताएँ यदि रहती हैं तभी शुक्राणु गमन करते हुए अंडाणु तक पहुंच पाता है और निषेचन की क्रिया संपन्न होती है। ये मैं आपको एक स्लाइड दिखा रहा हूँ। ये स्लाइड यह है passage of sperm in female reproductive system for fertilization. इसमें आप देख सकते हैं कि जो स्पर्म्स हैं वो विजाइना में इजैकुलेट होने के बाद में उनका रूट क्या रहता है। तो रूट वो गर्भाशय से होते हुए यूट्रस में होते हुए और फैलोपियन नलिका में पहुंचते हैं। फैलोपियन नलिका या फैलोपियन ट्यूब बोल सकते हैं और इसको अपन अंडवाहिनी भी कहते हैं, अंडवाहिनी भी कहते हैं। तो इसमें जो स्पर्म्स हैं वो ट्रैवल करते हैं और ट्रैवल करते हुए दूसरी तरफ क्या होता है, जो अंडाशय होता है ओवरी, ओवरी से एक मैच्योर एग रिलीज कर दिया जाता है, वो भी फैलोपियन ट्यूब में आ जाता है। तो फैलोपियन ट्यूब में मैच्योर एग भी उपस्थित होता है, वहीं तक ट्रैवल करते हुए, यात्रा करते हुए स्पर्म पहुंचते हैं और इस फैलोपियन नलिका में ही निषेचन की क्रिया प्रारंभ होती है। ठीक है, तो ये जो अप्रोक्सीमेशन ऑफ गैमीट्स में ये सब तरह की बात हो गई, यानी मैचुरेशन ऑफ ओवम भी प्रॉपर हो, फैलोपियन ट्यूब में ही उसका मतलब रिलीज हो चुका हो, उसी समय स्पर्म्स भी ट्रेवल करते हुए फैलोपियन नलिका तक पहुंच जाएं और वो वहाँ जाकर पेनिट्रेट करने में भी सफल हो जाएं। ये सारी चीज़ जब हो जाती हैं तब फर्टिलाइजेशन की क्रिया संपन्न होती है। अब ये दूसरा आप एक डायग्राम देख रहे हो, इसमें penetration of sperm in ovum, human ovum आप दिखाई दे रहा है आपको, ये ह्यूमन ओवम है। इसमें कोरोना रेडिएटा की एक लेयर सबसे बाहर आप देख रहे हो, बड़ी बड़ी सेल्स दिखाई दे रही हैं। उसके बाद दूसरी लेयर है जो काली पट्टी जैसी आप देख रहे हो, इसको जो, जोना पेल्यूसिडा बोलते हैं। उसके अंदर प्लाज्मा मेम्ब्रेन स्थित होती है और अंदर होता है उसके कोशिका द्रव्य। तो ये जो बाहर की कोरोना रेडिएटा, जोना पेल्यूसिडा, ये लेयर्स हैं, स्पर्म्स को इनको क्रॉस करते हुए अंदर ओवम में प्रवेश करना होता है। तो कुल मिला के ओवम का सक्रियण, स्पर्म का सक्रियण, ये सारी चीज़ें निषेचन का हिस्सा हैं। ये सारी समय समय पर ये घटनाएं होती हैं, तब जाके निषेचन की क्रिया संपन्न हो पाती है।
एक वैज्ञानिक हुए एफ आर लिली, उन्होंने अंडाणु की सतह पर कुछ बड़ी आणविक संरचना वाले रासायनिक पदार्थ खोजे और ये जो रासायनिक पदार्थ उन्होंने खोजे, उन्होंने इसको नाम दिया फर्टिलाइजिन। यानी अब ये जो हमारा ये जो स्पर्म है और ओवम है, इनका जो फ्यूजन होता है, मिलन होता है, तो उस समय क्या-क्या क्रिया होती है, केमिकल कौन-कौन से रिएक्शंस होते हैं, उसको समझाने के लिए आ, कुछ जो अध्ययन हुए तो उसमें पाया कि भाई कुछ अंडाणु के सतह पर बड़ी संरचना वाले कुछ रासायनिक पदार्थ होते हैं जिनको फर्टिलाइजन कहते हैं। और निषेचन भी, इनको हिंदी में निषेचन बोलते हैं। तो निषेचन एक प्रकार के रिसेप्टिंग मॉलिक्यूल्स हैं, ग्राही अणु हैं, जो कि ग्लाइकोप्रोटीन या एसिड म्यूकोपॉलीसैकेराइड के बने हुए होते हैं। और वहीं शुक्राणु की सतह पर कुछ अन्य रासायनिक पदार्थ भी पाए जाते हैं शुक्राणु की सतह पर, तो उसको कहते हैं एंटी फर्टिलाइजिन। यानी ओवम की सतह पर तो हो गया फर्टिलाइजिन और शुक्राणु की सतह पर हो गया एंटी फर्टिलाइजिन। ये जो एंटी फर्टिलाइजिन होते हैं ये बेसिकली एसिड प्रोटीन्स होते हैं, एसिड प्रोटीन्स होते हैं। और निषेचन यानी फर्टिलाइजिन और एंटी फर्टिलाइजिन, ये दोनों ही केमिकल्स जो होते हैं ये स्पीसीज स्पेसिफिक होते हैं। इनका कैरेक्टर स्पीसीज स्पेसिफिक होता है, यानी जातीय वैशिष्ट्य इनके अंदर पाया जाता है, जातिगत विशिष्टता इनके अंतर्गत पाई जाती है, तभी आ, समान जाति के अंडाणु और शुक्राणु एक दूसरे के साथ आ, फ्यूज़न उनका होता है और उसके बाद ही निषेचन की क्रिया संपन्न हो पाती है। तो ये इसमें संभावना इसी के कारण, क्योंकि कभी देखने में आया कि भाई विजातीय शुक्राणु और अंडाणुओं का आपस में फ्यूज़न नहीं होता, फर्टिलाइजेशन की क्रिया संपन्न नहीं हो पाती। उसका कारण क्या है? तो उसका कारण यही जो फर्टिलाइजिन और एंटी फर्टिलाइजिन है, ये इनकी जातीय वैशिष्ट्य होने के कारण, स्पीसीज स्पेसिफिक होने के कारण से ये नहीं हो पाता है। यानी कि सजातीय शुक्राणु का निषेचन सजातीय अंडाणु से ही होता है। उसके लिए रेस्पॉन्सिबल कौन है? उसके लिए रेस्पॉन्सिबल फर्टिलाइजिन और एंटी फर्टिलाइजिन होते हैं। इनकी जो रासायनिक प्रकृति होती है वो अलग-अलग प्रजातियों में अलग-अलग प्रकार की होती है और स्वाभाविक भी वो अलग-अलग प्रकार की होगी, तभी वो स्पीसीज स्पेसिफिक बन पाएंगे। इनके, इनकी जो, इनका जो समागम होता है तो उस समागम को एंटीजन एंटीबॉडी के समान ही, जैसे एंटीजन एंटीबॉडी का जो रिएक्शन होता है उसी के हिसाब से इसको लॉक एंड की यानी ताला चाबी सिद्धांत के अनुसार भी मानते हैं।
तो तभी ये होता है कि जैसे एक ताला होता है, उसकी एक निर्धारित चाबी होती है, उस निर्धारित चाबी से ही ताले को खोला जा सकता है। यदि किसी दूसरी चाबी को आप चाबी से ताले को खोलने की कोशिश करेंगे तो वो खुलेगा नहीं। तो एक निश्चित ताले की एक निश्चित चाबी होती है। इसी प्रकार से एक निश्चित फर्टिलाइजन का एक निश्चित ही एंटी फर्टिलाइजन होता है, जो स्वाभाविक रूप से एंटी फर्टिलाइजन शुक्राणु के ऊपर में पाया जाता है और फर्टिलाइजन ओवम के ऊपर पाया जाता है। तो वो सजातीय जो होते हैं उन्हीं शुक्राणु और अंडाणु के बीच में ये समागम की क्रिया हो पाती है। शुक्राणुओं के जो अंडाणु से चिपकने वाले जो समूहन, जो ये जो शुक्राणुओं के अंडाणु से चिपकने को एग्लूटिनेशन की संज्ञा दी जाती है। यानी समूहन, जैसे आपने देखा होगा कि आ, आ, अपन ने जैसे ब्लड टेस्ट किए होंगे तो ब्लड टेस्ट में हमने अपना आ, जो ब्लड ग्रुप है उसको टेस्ट किया होगा, तो उसमें हम टेस्ट करते हैं तो आरबीसीज का समूहन हो जाता है, एग्लूटिनेशन हो जाता है जैसे ही हम डालते हैं उसमें एंटीसीरम। तो वो उस तरह का एग्लूटिनेशन की संज्ञा यहाँ भी दी गई है। यानी शुक्राणु जो होते हैं वो जैसे ही अंडाणु से मिलते हैं तो उनके अंडाणु और शुक्राणु के बीच में एक समूहन एग्लूटिनेशन की जैसी एक प्रक्रिया हो जाती है, उसको हम समूहन कहते हैं। एक डायग्राम आप जैसे साम यहाँ देख रहे हो, आ, मैं आपको इस स्लाइड में दिखा रहा हूँ। इसमें शुक्राणु और अंडाणु की जो लेयर है जोना पेल्यूसिडा, इन दोनों के बीच में लॉक एंड की जिस प्रकार से मैंने आपको बताया उस तरह की रिएक्शन दिखाई दे, दे रही है इस चित्र में। जैसे Z P three, Z P three जैसे लिखा हुआ है, तो इसका मतलब है जोना पेल्यूसिडा थ्री, ठीक है। ये शुक्राणु है, इसमें गैलेक्टोसाइल एंजाइम है, गैलेक्टोस ग्राहिक प्रोटीएज, और ये इसके जोना पेल्यूसिडा पे गैलेक्टो गैलेक्टोस पाए जाते हैं। तो ये जो स्पीसीज स्पेसिफिक एंटीजन और एंटी सॉरी फर्टिलाइजन और एंटी फर्टिलाइजन, इन दोनों की रिएक्शन इसमें बताई गई है। ये जो एक और वैज्ञानिक हुए वाशरमैन और सेलिंग, इन्होंने एक एक सिद्धांत दिया। इसके अनुसार स्तनियों के जो शुक्राणु की सतह पर प्रोटीन का एक विशिष्ट युग्म स्थित होता है, जो कि जो ओवम होता है उसकी जोना पेलुसिडा के जेड पी थ्री क्षेत्र में एक विशिष्टीकृत कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन क्षेत्र को पहचान लेता है। शुक्राणु पर जो स्थित बाइंडिंग प्रोटीन होती हैं इनके साथ वो अभिक्रिया होती है और एक्रोसोम में परिवर्तन प्रारंभ हो जाते हैं।
जेड पी थ्री ग्लाइकोप्रोटीन पर एक विशेष प्रकार का शर्करा गैलेक्टोस भी पाया जाता है। यदि इस शर्करा समूह को हटा दिया जाए तो शुक्राणु अपनी जाति के अंडाणुओं को पहचानने में असफल हो जाता है। यानी ये स्पीसीज स्पेसिफिक होते हैं, ये इस प्रकार के कुछ प्रयोग किए गए तभी ये पता लगा कि ये स्पीसीज स्पेसिफिक क्यों होते हैं। तो कुल मिला के जो पांच स्टेप्स मैंने आपको बताए, उन पांच स्टेप्स में से पहले स्टेप का में जो जो घटनाएं घटित होती हैं उनमें ये अप्रोक्सीमेशन ऑफ गैमेट्स के अंतर्गत एक तो travelling of sperm towards ovum, उसके साथ ही penetration of sperm in the ovum, और उसके बाद बॉन्डिंग ऑफ स्पर्म, इसके साथ ही इसके साथ ही पेनिट्रेशन तो आ, उसके साथ होने वाली घटनाएं बाद में होगी, पहले bonding of sperm and zona pellucida होगा। तो वो किस तरीके से होता है, इसमें फर्टिलाइजन और एंटी फर्टिलाइजन का क्या रोल होता है, ये अभी आपको बताया। अब इसके आगे कैपेसिटेशन और एक्रोसोम रिएक्शन आदि इत्यादि ये आपको अगले लेक्चर में बताएंगे। Thank you.